क्या नाम बता है अबना अली अब्बास अरे माशालला माशालला आपको तो ऐसे भी अली अब्बास हैं आप तो क्या नाम है तो माशाएलला बच्छे बच्छे जादे आ अगकर वा वे हाई नमास पड़ का रहे हूँसब माशाला माशाला इधर आई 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 सब आई इधर आई इधर आई इधर आई इधर आई इधर आई इधर आई इध खुदेए बीटा कितने वक्तिकी वक्तिकी कि टीन वक्तिकी कि पढ़ते हो विद्धेशानला अच्छा-च्या क्या नाम बता है आपने अपना मुहम्मद हसनेन कौन से वक्ति की नमाज पढ़ा रहे हैं असर जोड़ से बताओ असर असर की अरे माशालला बहुत अच्छी बात है कि यह पांच जो नमाज है 14 घंटे में कीदिने वक्ति नमाज पढ़ते पीटा हुष कोड़ ध्यान से सोचके बताओ फोड वांस तोनी इस फांच वक्ति की नमाज फर्श है या चार वक्त की अपश्र वक्ता रहे थे कशी बात नहीं से बहुत अच्छी वाट माशा Woo क्या नामद है आपने है? मुम्मद उजयफ मुम्मद उजयफ माशाळला, अभी असरी की नमाज पड़ करें हैं आप? माशाळला कितनी रकाद नमाज है इस में असर में? आठ यानि ये चार सुन्नत? हाँ, चार फर्ज बहुत खुब माशाळला, बहुत अच्छी बात है आपका नाम क्या है? मुम्मद उमीन मुम्मद उमीन बिटा सवाल करू एक आपकी जहनी अज्माश के लिए करू हमारे रब का नाम क्या है? अल्लाद बिल्कु बिल्कु डरना नहीं है बिल्कु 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 बि किसकी उम्मत में हम रसूल जोड़ से बताओ रसूल रसूल बेशक बेशक घबरानी जुरू नहीं बेटा बहुत अच्छा है आपको इस कम उमर में इतना इल्म है आपको ये मालूम है कि हमारा रब अल्ला है हमारा दीन दीन क्या हमारा बेटा बताएंगे आप बताएंगे इसलाम हमारा दीन इसलाम इसलाम ही है बेशक बहुत अच्छी बात है कि इस कम उमर में आपको इतना इल्म है कि हमारा दीन इसलाम है हमारा रब अल्ला है हम रसूल अल्ला की उम्मत में है अपने क्या नाम बता है बेटा ना शाहनावाज नमास पढ़ते हैं बेटा माशाला अच्छी बात है पढ़ा करो माबाब से भी कहा करो नमास के लिए कि नमास पढ़ा करें नमास हमारे नभी सल्लाव सल्लम के आपको की ठंडक है फजर में कितनी रकाद नमाज है बता सकते हो दो जोर से बताओ हाँ बोलो बोलो घबराते नहीं है बिलकुल नहीं घबराना बताओ आप बताओ चार बोड़ चार रकाद नमाज बेशक बहुत अच्छी बात है आपने अपना नाम क्या बता है मुम्मद अमीन अच्छा माशाला बेटा मगरिब की नमाज में कितनी रकाद नमाज फर्ज है मगरिब में साथ फर्ज कितनी ये फर्ज फर्ज है तीन तीन माशाला बहुत अच्छी बात है तीन रकाद नमाज फर्ज है अच्छा अमीन भाई ने या आमीन मुम्मद अमीन ने बहुत अच्छा जवाब दिया तीन नकाद नमाज मगरिब में फर्ज है एक सवाल और करूं आपने कहना मता है अपना अली अब्बास अरे माशालला माशालला आपको तो ऐसे भी अली अब्बास है आप तो एक बात बताएं मस्जिद में दाखिल होते हैं एंट्री जब करते हैं मस्जिद के अंदर एंटर होते हैं तो कौन सा पैर रखना चाहिए आगए सीधा या उल्टा सीधा रिवाह वेरी माशालाई आपको इल्म है sup darling Allah, कहां से सीखा बटा आपको ngay बताओ, कहां से सीखाँ आपने इतना इल्म कहां सीखा बटा, मम्मी पापस है मम्मी पापस है इसलोर माशालाई आपके मम्मी पापस है कोई सवाल आप तो नहीं करेंगे न मुझे कोई जहन में तो नहीं आपके सवाल कोई मेरे लिए माशालला बहुत अच्छा लगा बिटा आपसे मिलकर और अल्ला से दुआ है कि अल्ला आप सब के इल्म में बरकतें अता फरमाए बहुत अच्छी बाच है माशालला ये छोड़े छोड़े बच्चे हमारे बहुत प्यारे प्यारे बच्चे इन साज हमने थोड़ा सा ने की जहनी अजमाईश की और कुछ इस्लामे कर नमास से मतालिक सवाल की है तो माशालला उमर से बढ़कर इनोंने जवाब दिया उमर से बढ़कर उमीद नहीं थी मुझए कि छोड़े बच्चे लेकिन खुशी हो रही है इस बात की कि इन बच्चों को इतना इल्म है कि इनका रब अल्ला है दीन इसलाम है मुहम्मद ﷺ की उम्मत में है ये और सबसे अच्छी बात ये लगी कि जब इनसे ये पूछा मैंने कि मस्जिद के अंदर दाखिल होते वक्त कौन सा कदम रखा जाए तो कहा कि सीधा और बातरूम के अंदर उल्टा बासानी इनों जवाब दे दिया बहुत खुश हुई आप सबसे दुआ है कि हमरे इस परवाम से जुड़िया और माशालला इन बच्चों के हक में दुआ करें अल्ला हिन सब के इल्मों में बरकते अता फर्माए असलाम आलेकम रहमत ल्ला